जय हिंद मेरे सभी प्यारे भाइयों को। दोस्तों ANSH STUDYIQ में आपका स्वागत है। दोस्तों आज है 14 अप्रैल और 14 अप्रैल की दोस्तों जो हमारी सीरीज चल रही है GK के क्वेश्चंस की, 1000 क्वेश्चंस की, NTPC exams, railway group D और दोस्तों जनरल अवेयरनेस के लिए आपकी जो सीरीज चल रही है उसका ये पार्ट आपका 19 है। दोस्तों ये डेली वीडियो आपको दोस्तों शाम को इवनिंग में 7 बजे आती है। डेली वीडियो आप टाइमिंग से देखे करिए। और दोस्तों इसके अंदर मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराता हूँ जनरल नॉलेज के, और दोस्तों उनके एक्स्ट्रा फैक्ट भी मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों लगभग क्वेश्चंस 15 से 20 क्वेश्चंस होते हैं, ज़्यादा भी हो जाते हैं कभी कभी। और दोस्तों सुबह जो मॉर्निंग में वीडियो आती है वो है आपकी सिनोनिम्स की वीडियो, सुबह 7 बजे आती है। और दोस्तों एक वीडियो आती है आपकी 7:45 बजे जिसमें मैं आपको करंट अफेयर्स कराता हूँ। दोस्तों उन वीडियो को भी आप जाके देखिएगा। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं चाहूँगा आप प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको क्वेश्चन पसंद आते हैं। दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। दोस्तों पहला क्वेश्चन है आज का, एक कूलाम आवेश में इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होती है? दोस्तों एक कूलाम जो आवेश होता है इलेक्ट्रॉन, उसमें कितने जो इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है दोस्तों वो होती है 6.25 इंटू 10 की पावर 8, 6.25 इंटू 10 की पावर 18 ये होती है। दोस्तों एक क्वेश्चन और बनता है, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? दोस्तों इलेक्ट्रॉन की खोज की थी टॉमसन ने। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है दोस्तों, त्यागपत्र एक उपन्यास है दोस्तों, त्यागपत्र के उपन्यासकार कौन थे? दोस्तों त्यागपत्र के जो उपन्यासकार थे वो थे जैनेन्द्र जी। ठीक है दोस्तों, इनका जन्म कब कहाँ हुआ, कब हुआ था? 1937 ईस्वी में इनका जन्म हुआ था। किनका? जैनेन्द्र जी का। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है, अखिल भारतीय अस्पृश्यता, दोस्तों एक साथ लिखा हुआ है, अस्पृश्यता की किसने स्थापना की थी? दोस्तों अखिल भारतीय अस्पृश्यता की स्थापना की थी महात्मा गांधी जी ने इसकी स्थापना की थी। दोस्तों कब की थी? 13 दिसंबर 1933 ईस्वी में इसकी स्थापना हुई थी। लेकिन दोस्तों उस टाइम इसका नाम जो था वो था हरिजन सेवक, इसका नाम था। दोस्तों जो इसके अध्यक्ष थे, प्रथम अध्यक्ष थे घनश्याम दास बिरला जी इसके अध्यक्ष थे, और इनके साथ जो थे वो थे सचिव अमृतलाल विठल दास जी इसके सचिव थे, जो इनके साथ घनश्याम दास बिरला जी के साथ थे। और दोस्तों जो इसका हेडक्वार्टर यानी कि जो आश्रम था वो था गांधी आश्रम में ये संस्था मतलब जो स्थापना हुई थी अखिल भारतीय अस्पृश्यता। इसका दूसरा नाम क्या था? हरिजन सेवक। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है, भारत का सुदूर यानी कि काफी दूरी पर दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट कहाँ स्थित है? क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इंदिरा पॉइंट कहाँ स्थित है? दोस्तों इस तरह के जो भारत का नक्शा होता है आप देख सकते हैं डायग्राम में, उसमें सबसे जो दूर है वो कौन सा है? ग्रेट निकोबार द्वीप सबसे दूर है दोस्तों। जो अंडमान एंड निकोबार है उसमें जो ग्रेट निकोबार द्वीप है वो सबसे नीचे है, यानी कि सबसे दूर है। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है, वर्ष 1863 में कोलकाता में मोमडन एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? 1863 में जो कोलकाता अधिवेशन उसमें जो है मोमडन एसोसिएशन की स्थापना किसने करी थी? अब्दुल लतीफ़ जी ने इसकी स्थापना करी थी। किसकी? मोमडन एसोसिएशन की। दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आप इस क्वेश्चन को प्लीज इन सारे क्वेश्चन को याद कीजिए अच्छे से, डीपली क्वेश्चन मैं आपको समझा रहा हूँ, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। सभी सब्जेक्ट को मैंने लिया है यहाँ पे, साइंस, आपकी हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, सारे क्वेश्चन मैं आपके लेता हूँ। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है, लोकसभा चुनाव लड़ने वाले प्रत्याशी की न्यूनतम उम्र कितने वर्ष होनी चाहिए? दोस्तों जो लोकसभा के चुनाव होते हैं, लोकसभा हमारे संसद का निम्न सदन है, उसके चुनाव होते हैं, उसके जो प्रत्याशी होता है उसकी जो उम्र होनी चाहिए वो कम से कम वो 25 वर्ष का होना चाहिए। दोस्तों जो लोकसभा है हमारा, इसका गठन कब हुआ था? 17 अप्रैल 1952 ईस्वी को इसका सबसे पहले गठन हुआ था। दोस्तों लोकसभा का जो हमारी संसद है वो कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में है। बात की जाए लोकसभा में कितनी सीटें हैं दोस्तों, टोटल जो सीटें हैं वो 552 सीटें हैं। ठीक है दोस्तों, 530 जो है वो राज्यों से भरी जाती हैं, 20 केंद्र शासित प्रदेशों से भरी जाती हैं दोस्तों, और 2 जो है हमारे राष्ट्रपति भरते हैं। ठीक है दोस्तों, वर्तमान में कितनी लोकसभा सीटों पर कार्यरत है दोस्तों? 545 सीटें जो है हमारी वर्तमान में कार्यरत है। दोस्तों वर्तमान में लोकसभा के अध्यक्ष कौन है? वो है श्री ओम बिरला जी। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है, क्रेस्कोग्राफ यंत्र से क्या जाना जा सकता है? इस यंत्र से हम लोग जान सकते हैं पौधों के बढ़ने की दर। दोस्तों इस यंत्र को देखिए, इस यंत्र से हम क्या जान सकते हैं, जो पौधों की बढ़ने की जो दर होती है, उसकी जो बढ़ता है पौधा उसकी दर को किससे नापते हैं हम? क्रेस्कोग्राफ यंत्र से इसको नापा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है, महाराष्ट्र के किस समाज सुधारक को लोक हितवादी कहा जाता है, यानी लोक के हित का वादी कहा जाता है? वो है गोपाल हरि देशमुख जी को कहा जाता है महाराष्ट्र के समाज सुधारक के रूप में। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है, झूठा सच। दोस्तों ये है झूठा सच के लेखक कौन है? ये उपन्यास है, इसके लेखक कौन है दोस्तों? यशपाल जी इसके लेखक हैं झूठे सच के। ठीक है दोस्तों सारे क्वेश्चन अगर आपको पसंद आ रहे हैं प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा और लास्ट तक वीडियो को देखिएगा। तो देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों हमारा, आवारा मसीहा, आवारा मसीहा किसकी रचना है दोस्तों? ये रचना है आपकी विष्णु प्रभाकर जी की ये रचना है आवारा मसीहा। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है दोस्तों, अगर बात करूं मैं आवारा जो विष्णु प्रभाकर जी हैं, इनका जन्म हुआ था 21 जून 1912 ईस्वी को मीरनपुर यानी कि उत्तर प्रदेश में। जो इनकी मृत्यु हुई थी वो हुई थी 11 अप्रैल 2019 न्यू दिल्ली में। आवारा मसीहा के लेखक है विष्णु प्रभाकर जी, काफ़ी हमारे बहुत पुराने लेखक हैं, राइटर हैं, काफ़ी माने जाने माने वाले। अगला क्वेश्चन देखिए, a suitable boy, a suitable boy के लेखक कौन है दोस्तों? किताबें इतनी ज़्यादा पूछी जाती है एग्जाम्स के अंदर, ये सारी किताबें पुरानी हैं और इनके एग्जाम में पूछे जाने की भी काफ़ी संभावना है। आप इन सारी किताबों को याद कीजिएगा। ए सुटेबल बॉय के लेखक कौन है दोस्तों? विक्रम सेठ जी इस किताब के लेखक है। विक्रम सेठ जी दोस्तों, इनका जन्म हुआ था 2 जून 1952 ईस्वी को, कोलकाता के निवासी थे। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है, रेफ्रिजरेटर में गैस के वाष्पन से ताप कम कराया था, किस गैस से जो वाष्पन का ताप कम कराया था दोस्तों? वो अमोनिया या फ्रियोन। दोस्तों अमोनिया का जो फॉर्मूला होता है वो होता है आपका NH3। दोस्तों इसका IUPAC नाम है एजेन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अमोनिया का IUPAC नाम क्या है? एजेन। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है, भारत का सबसे उत्तरी बिंदु। दोस्तों अभी तो पूछा था दक्षिणम बिंदु, भारत का सबसे उत्तरी बिंदु इंदिरा कोल किस राज्य में अवस्थित है दोस्तों? वो कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर राज्य में ये स्थित है। दोस्तों अब जम्मू कश्मीर अलग अलग हो चुका है, आपको पता होगा जम्मू कश्मीर अलग अलग हो चुका है, यूनियन टेरिटरी बन चुका है। वर्तमान में हमारे देश में 28 राज्य और 8 यूनियन टेरिटरी है। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है, पश्चिमी भारत में किसे सांस्कृतिक पुनर्जागरण का अग्रदूत कहा जाता है? दोस्तों सांस्कृतिक पुनर्जागरण का अग्रदूत महादेव गोविंद रानाडे जी को कहा जाता है पश्चिमी भारत में। ठीक है दोस्तों, महात्मा गोविंद जो रानाडे जी है इनका जन्म हुआ था 18 जनवरी 1842 को। दोस्तों इनकी मृत्यु हुई थी 16 जनवरी 1901 ईस्वी को पुणे में। दोस्तों इनकी पत्नी का नाम था रामाबाई रानाडे जी, इनकी जो पत्नी थी महादेव गोविंद रानाडे जी की। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है, दाब परिवर्तन का वायु में ध्वनि की चाल पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो दोस्तों प्रेशर होता है उसका वायु जो वायु है उसकी चाल पे क्या प्रभाव पड़ता है? दोस्तों कोई प्रभाव नहीं पड़ता। क्वेश्चन पूछा गया था NTPC exam में, RAILWAYGROUPD में भी ये क्वेश्चन पूछा गया आपका। दोस्तों याद रखिएगा कोई इफेक्ट नहीं पड़ता दाब का ध्वनि की चाल पर। अगला क्वेश्चन देखिए, कैगा परमाणु विद्युत संयंत्र, कैगा परमाणु विद्युत संयंत्र कहाँ स्थित है? दोस्तों ये आपका स्थित है कर्नाटक में। दोस्तों जो ये पड़ता है दोस्तों कन्नड़ जिले में पड़ता है, ये कैगा नामक स्थान पे काली नदी के बराबर में स्थित है। दोस्तों जो ये बना था ये सन 2000 ईस्वी में बनके तैयार हो गया था और जब से ये कार्यरत है कर्नाटक में। ठीक है दोस्तों, कर्नाटक की राजधानी है बेंगलोर। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, ये आज का लास्ट क्वेश्चन है, 42वें संशोधन से पूर्व पंथ निरपेक्ष शब्द का एकमात्र उल्लेख संविधान के किस अनुच्छेद में था? दोस्तों ये जो पंथ निरपेक्ष शब्द है 42वें संशोधन में जोड़ा गया था, लेकिन उससे पहले किस में था? अनुच्छेद 25(2) में इस शब्द का वर्णन था, यानी कि शब्द था किसमें? अनुच्छेद यानी कि आर्टिकल 25(2) में इसका वर्णन था, किसका? पंथ निरपेक्ष का, और इसे जोड़ा कब गया था? 42वें संविधान में इसको जोड़ा गया था। दोस्तों धन्यवाद आपका पूरी वीडियो देखने के लिए, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।